करेंगे को सबिस्द्राइध सब्सक्राइख market partners क करेंगे मिरति नहीं तुम्हें बनुक्रादध Ride एक बार कंपनी का गंटा बच गया तो आपन किसी मैं को नहीं बचानता है, समझा? परवर्दिगार करें, तुम्हारा भी सत्ता नाज हो जाए है गपूर भाई, अरे ये किसकी मा बहने कर रहे हो? अरे बेटा हीरा, क्या बता हूँ, इस कंपक सेज़ जी के पास अपनी बेची की शादी के लिए दो अज़ार रुपे मांगे जाए है अडवांस में, कंपक ने देने से इंकार कर दिया गपूर भाई, तुमको मांगने का इस्टाइल नहीं आता है इस्टाइल, अरे बेटा, जब मैं इस कंपनी में है ना, तो तुमारे साइस का था ठीज वरस काम करते, करते, घिस-घिस के इतना रह गया हूँ जब बेटा, तुम ठीज वरस तक काम करोगे ना, तो मुझसे भी छोटे हो जाओगे और मुझको इस्टाइसी करे हो गफूर भाई, आप उनका तो स्टाइली अलग है, देखो जब्बे के अंदर से घी निकलना होता है न, तो थोड़ा उंगली टेडा करना होता है ऐसे सेट लोग की तिजोरी से माल निकलना होता ना, तो थोड़ा चाल टेड़ा करना होता है अरे बेटा, मैं गरीब आदमी, क्या केरी चाल चलोगा फिर वह इपोकल बात, सला अपन मजदूर लोग की बिरादरी में यही तो बुराई है अपन लोग अपना गरीबी का लेवल माते पर लगा करके, मजबूरी का पोस्टर थोबड़े पर चिपका करके घुमता फिरता रहता है उसे देखकर ऐसे सेट लोग अपन से फाइदा उठाता है गफूर भाई, अभी तुम इदा ठेरो, अपन तुमको इस सेट से माल निकलने का नमोना दिखाता है नहीं, बिटा, मुझे हाथा भाई बिल्कुल पसरे है अरे हाथ कौन चला रहा है, गफूर भाई जब बात से काम निकल सकता है, तो हाथ चलाने से क्या फाइदा है तुम देखो वो ची साना अरे सीधा सीधा बोलेने क्या बोलना चाहता है सीधे इस बताता है करता है, वेटा बेटा था Gaun यह तो बोलो सेड, तुमारा किस्मत अच्धा था कि आपो नुदर बैटा था नहीं तो आज तुम इदर नहीं जेल में बैटा होता है तो इसका मतलब पुलीस ने हमारा ठाक पकड़ लिया है और नहीं तो क्या आपन क्या इतनी देर तक तुमको विक्चर का स्टोरी सुनाता है क्या जी कितने बजी हुआ अभी सेट सूरज ढूबने से सूरज निकलने त दें तुमको जेल का हवा कैसे खाने देगा फिर क्या हुआ है अरे फिर क्या दो चार क्लाग तक तो वह बाटली के अंदर गुसता ही नहीं इंस्पेक्टर फिर पटा पटा के पटा के उसको बाटली के अंदर कुसेला उपर से बुच मार तब वह बोला 5000 पांच हजार रु अब लेगा इंस्पेक्टर का हावल ना है अभी उसको जाकर के रुपिया चिटगा देने का है क्या नाम बोला तुमने हीरा हाँ हीरा हाँ से यह पांच हजार रुपए हैं तुम जाकर पुलीस को पटा दो कुछ नहीं होगा गरबर होगी तो हम जो तुमारे लिए बैठे हैं यहां लो क्या है से अब उनको तुमसे बहुत प्यार है इसलिए सब लपड़ा करता है वारना दूसरा को होता ना तो आपन उसके पर तुक तप अरे सौरी से थोड़ा तुक गिरिया है हम तो क्या है हम तो क्या है हम तो क्या है वह फरिश्टों को आज माता है बना के हम तो मिचाता है फिर बनाता है आदमी जूपते हैं करो बन करो यह फरियाद मचपन से सुनता आ रहा हो कि भगवान है खुदा है कहा तुमारा भगवान तुमारा खुदा यह जूट है तुमारी किताबों में जो कुछ भी लिखा हूँ सब छूट है सचा यह है तुमारे सामने इस दुनिया में कुछ लोगों ने हम जैसों को शत्रंज की मोरों की तरह नचा के रखा हुआ इसा चाहिए है नहीं बेटा नहीं वो जो करता है वो ही जानता है अगर आज उसने तुम्हें ठोकर मारी है तो कल ऐसा मरहम देगा के फिर कोई ठोकर तुम्हें सख्म नहीं देगी आज अगर तुम उसे नहीं मानते हो कल जरूर मानोगे जरूर मानोगे ऐ खुदा ऐ खुदा तुम्हें इस बंदे पर रहम कर रहम कर है। झाल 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 कर दिया मिस्टर हीरा तुम तो सच मुझके हीरा हो कहां इस शहर में पड़े हो यह जगा तुम्हारे काबिल नहीं है वैसे था यह दुनिया भी आप उनके काबिल नहीं है मैं सोचाता इसको छोड़ेंगे लेकिन अब कुछ लोगों का पता लगा करी छोड़ेंगे मिस्टर हीरा मेरा दिल कहता कि तुम एक दिन बहुत ऊपर जाओगे और सब अब उनका दिल भी यह कहता है कि एक दिन तुम भी ऊपर जाएगा अज़ा भी चलते हैं फिर मिलेंगे तुम सब आवे अरे क्या अंटी इतना गाना गाया हम कुछ बाब जी क्या करेंग इसका इसके आगे बीचे कोई रोने वाला नहीं है हम इससे कुछ भी करवा सकते हैं कि खरीद लो इसे और फॉरण नेरे पास लेकर आओ कि वे जर्मान क्या तुम हमको बियर बिला बिला की खिर्णा कुछ भी जो रहे हो हुँ अब नवस्ते बाबी जी है अरे वाइस तुमारी वी आपकी बाद करो क्या कांगर सकते हो तुम कांगर सकता हुँ अबहीं जो तुम च्वात का दिखा रहे थे उसके छोड़ थे मान मिलेगा तो आथ हुआप बी चला सकता हुँ करेंद सब्सक्राइब कर दो दुनिया के किसी भी चुने में चलने को तयार हुए तो नहीं थे प्रण अज़ी तब करता है इंडिया उटकर नहीं यह देखके बात करता है एक नमुना पेशे खित्मा है अगर शीशाय दिल पे बाल ना है हुजूर की तवियत को नागावार न गुजरे तो ये नाचीज आपकी हाथ पाथ आपके हुजूर अग्दस में चंद कलमात पेश करने की इजादत चाहिए परत परत सरकार अभीत तो सारा हिंदुस्तान बाकी है इवरी इनने पापा है वाय लग करें मजे कुड़े करने का तरिया और बापा की ना बिल्कुल समझ घ्या तुम वाके मेरे काम के आती है लेकिन हिरा तुम यह भी बदलना हुआ हुजूर कार पैसे कि दिए तो आजकल अपने माबाब बदल लेता है तो फुलिया बदलने में कितना ताइम लेता है ऐसी फुलिया बदलूंगा कि आपको भी पैसान ना मरी पड़ जाएगा एक बात और इधर से आप उनको रिटर्ण टिकेट मांगता है रिटर्ण टिकेट हां वो इसलिए कि अगर उदर आपक तुमारा करोबार पसंद नहीं है ना तुमारी ये बात हमें बहुत पसंद आपको रिटर्ण टिकेट मिलेगा और ये है कुछ पैसे और तुमारा खुलिया आप अरे जीओ मेरी राजा ये सला करदे इंसान को क्यासे बना देता है कल तक सिर्फ नाम का ही रा था है सला तसी हाह हाह मैंदधर आपको prior कर से असक्ति कहते लगत अप अब उनका बदल दिया तो देखना एक दिन अप उनके पास रहेगा अब इसका क्या करेंगे यह अपन का उकात है इंसान को अपना उकात कभी नहीं भूलना चाहिए तुमारा क्पड़ा ने जिस्वा नकली है असलि यह कपड़ा कियो समय आप अपन का खरी दिखायेता है यह अपन के जिसम का चंपरी है और ये यह सला अपन का कफण है काला कफण आपन जमाज में कश्च तो तुम्हारी बिरादरी का यह देखता है कि अब आप कि अब आप इसके नाम के नारे लग रहा है यहां के बहुत बड़े शेट है हर साल गरीबों को आज ही के दिन लाग पूर रुपया चंड़ा देते हैं तुम यह क्या कर रहा हुआ है कि अब दोस्तों कि मैं जैजेकार के काबिल नहीं हूं लावारिस हनात, यतीम, समाज पर बोज, मुझे इन लवजों से नफरत है इनके साथ जरा सी हमदर्दी जताका, इन्हें रोटी, कपड़ा, रहने के लिए मकाम दे कर लोग समझते हैं कि उन्होंने अपना फर्स पुरा किया लेकिन नहीं, इन्हें सिर्फ रोटी और कपड़े की जुरूत नहीं हूं यह भूके है प्यार के, महबबत के, इनसे प्यार करो, आगे बढ़ दो, इन्हें बढ़ कि सीनी से लगाओ, इनके प्यारो, अरे इतना ही अम्माद है तो अपन को भी गले लगाओ, अपन को भी त अबर वरत वरी का भभवाफ होए गाओ, कर लो तुम? लावर्स, लावर्स लावर्स चोड़ों अपना है है यहाँ बेटे, जो और गोकला है मिलम रोटे, अरे मिलम यहाँ कित नहीं को अबर बेटे हपन के बोलेगे अब दो बस इतना बोलेगा कि बच्पन में किताब मैं पड़ा था हुआ यह डाकू रात के अंदेरे में लोगों को लूटता ता और दिन के उजाले में उनी का माल उनको वापस कर देता था लोग उसकी जैजैकार करते थे उसके पांच होते थे अब उनकी समझ में नहीं आया कि वह धाकू था या देवता और एक बात बोलेगा यह अपना मतलब है ए और बात बोलेगा प्राइवाले ने अधनी के माते पर एक मीटर बनाया होता है आगे उसका बात का नाम उसके माते पर च्प जाता है इस दुनिया वालों को ये तो पता चलता की यह ते इन का बात कॉन पैसे वाला है अभी तुम बोलो पहरात और चंदे पर बनी इस चाथ दिवारी इन आश्रूमों में किसको बंद करना चाहिए इन मासूमों को या उन पैसे वालों को जोने ऐसे लावारेसों को पैदा करके छोड़ दिया है बस सेट जी अपन को इतना ही बोलने का था है कुछ गलत बात बोल दिया हो तो माप करना है क्या अपन लावारे से अपन के जो दिल में आओ बोल अभी अपन जाए आपके पास कुछ खाने को होगा बड़ी भूख लगी अजी जुरूर मैं बोल रहा हूं हाँ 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 एक पैकेट कुछे के खाने के विसकित यहां खाएंगे या घर ले जाएंगे क्या कहा है यह लूख और छुटा राखियो बाप के पास अराम के पैसे बहुत है तुमने मुझ से कुछ कहा है आपसे नहीं है क्या करा बाइसाब अपना पाला इंसानों से कम कुछों से ज्यादा पड़ा है यह लेजे पैसे और चुटे भी आप अरे मेरे बेशकर तो रही गए अज वीज बरस पर पहली बार किसी ने इसी चुटी बाते सुनाएं इसको सुनकर गुजरी हुए जिंदेगी के तमाम बाकियात एक-एक करके मेरी आंकों के सामने आगए जैसे जैसे कोई मेरी जिंदी किताब मेरे सामने पढ़ रहा हूँ किसने सुनाई इसे बाते, कौन था वा आदमी ? था एक नौजवाद इसकी बातों में इतना खो गया कि मैंने उसका नाम तक नहीं पूछा दुनिया भर की बाते सुनकर आप खो जाते हैं, लेकिन मेरा बिता आपके सामने चिल्ला चिल्ला कर तागल हो जाए या मैं ढॉकार अधहलिफ हो जाऊं तो आपका खुना तो इक तरफ हमारे तरा देखना भी घ्वारा नहीं कीक मिने अंदर आ मेंना लगता में किसी गहलत खर में आगे मैं मैं में तो महिंदर या था भापू सा मिलने आए था नहीं है इससे ही का भापू का रहा है पेटी, यही वो नौजवान के जिसके बारे में बात कर दागा तुर्ट यह मेरे बेटे के जूदी के बाराबर भी नहीं है कामनी, मुझ खोलने से पहले अपना दिमाग इस्तिमाल कर लिया करो जरा आपने भाईय गुबड़ जी बाबजी कैसे आना हुआ महेंदर बाबु नहीं बला थी महेंदर मेरे बेटा है आपका बेटा है? हाँ, क्यो? वह यह क्या हुआ? जी नहीं है, उन्हें मुझे यहां नोकरी के लिए बलाए अच्छा परसलाइक हीरा, यह हुई नो कुछ बात महेंदर, तुमने अपनी जिंदगी में पहला सही काम किया है एक सही आदमी को सही जगा पे लेके आए थैंके बाबजी तेरा, तुम बिलकुल ठीक दिन और ठीक मक्त पर यहां आ गया हो महेंदर वावू, वक्त ने अपन के साथ कभी वफा नहीं किया फिर भी अपन वक्त की बहुत कदर करता है बहुत गहरी चोट खाये लगता है पच्छीस साल के जिंदगी में रोटी कम चोट जादा खायी वावजी वाव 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 पच्छीस सांथ के रोट खाया गया पचले जनम में मेरे मापापने मेरा नाहां खोयल रख की यह किया भी बातों में चमक है मगर बर खोरदार, तिल पर उदाशी की धूल जमी हुई है, उसे जरा हटा दो तो जिन्दगी रोशन हो जाएगी अरनावा एरा साथ के रहने के लिए डॉक्टर साथ की डिस्पेंसरी का उपर वाला कमना करवाता हूँ और कल से काम शुरुआ है, अच्छी तरह काम भी समझाता हूँ सुनो जिगा, हमसे मिलते रहे हूँ आप ही के लाखे में हूँ, आप ही कि नौखरी कर रहा हूँ, मुलागात तो होती रहेगी तो फिर कोई लड़की है आपकी मेजर में? मैं कल की परवा नहीं करा, आज क्या होने वला वा मेरे लिए साथ हूँ आप दूरा पीचे अच्छी जाए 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 बहुत बहुत शप्रिया बापजी, आप मदद न करते, तुम्हे ठीक वक्त पर मंदी पहुंच कर यह बरतन ना भेच पारता यह मिट्टी के बरतन बनाते हो बाब जी, भगवान ने हमें मिट्टी से बनाया, और हम पेट बनने के लिए मिट्टी के बर्तन बनाते हैं बाब जी, ये मेरी छोटी बेंट चन्नो है और मेरा नाम राम सिंग है ठीक है, ठीक है चली बाब जी बेर हो रही है जो बाओ जी पहुंच गया हम इसमें चंदर वाड़ी में यह सारा भी अपने लाग़ा है क्या लागों का हेर में रोता है किसी चंदर वाड़ी में और यह अपना लगड़ घर सब लगड़ा चीड़ जाती है लीजे बाओ जी बहुत गया है यह बाओ जी एक आरा है और ऐसे आसे चार आरे और है आज यह सब आरे और सब लोग आप केंडल काम करेंगे अजी यहां पर लोगड़ आपका उकम जलेगा अरे यह मारे नए मेज़े में आप है सलाम करो हाले अकृर आपना मकारमे भाइड कि अखिषा अगरत करेंगे आप अरा यह कर देंगे से मुझे है दोर आगाए और इसका गया होगा कि इस तरह औरों के पर कार्थ ये इसके भी कार्थ ये चाहेंगे आईए बोजी आईए ये हमारा है कंट्रोल दावर है यहां बैठके आप सबके नजर रख सकते हैं कि कौन कहां क्या कर रहा है यह अच्छे आपका रफसर है दुञार विए आपका रखस विए आपके चाहे है यह वारा है इस दुनिया मे नहीं रहे इन देगे उनिग्राव आप सब्सक्रादार टेल सीगी इनन त्यलने को बादिशागता एक लोग त्यलने के लिए निगले निगले तो दुनिया साई तैल गए तो गय तो अपने पाओं पे चलके थे लेकिन जब लोटे लोगों के कंडों पर थे आई बास अमने इन्हें देखिए यह बिजारे बड़े अच्छी आदमी थे मेरी किसी बात का कभी बुरा नहीं मानते थे बस एक रोज मजदूरों की किसी बात का बुरा मान गया है लग ग काली फ्रिम कैसा है यह यह बाओ जी पिछल्टी से दो प्रे मन गया थे तो आप आप आगे ने आई वाट तो हमें आई मैं आपको यह आखाम करने का तरीका बता दूँ ताम दाम दंड भेर यह देख रहे बाओ जी आप अगर कोई छोटा काम चोर हो तो उसके लिए छोट अब दिखाता हूँ आपको यह हमारा आखरी तरीका इनका खुल के इस्तवाल के दिये आई बाद अब दो यह आज से आपके चारिज में है यह वो जो बाहर जिसमें भी तूखा था मुगारव उसे ज़रा उपर किजिए अभी लोगी कि अब यहां मकैने मुगरा सांब को नहीं मेरे सामने बुलाया है उपर कि अब लगता है इसकी शामत इसकी फोटे की जानी पड़ेगी इसका तो आते ही पत्ता कड़ गया बेचारा बेबहुत माला जाएगा हुआ हुआ है मैं चाहता तो यह था कि इस मुखादम की तरक्की करके मैनेजर बना और इसकी भी फोटोस खाली फ्रेम में लगा दें लेकिन जब इसने मुझ से कहा कि मेरे तीन बच्चे हैं तुम्हें रुप गया मैंने सोचा वो बच्चे भी विचारे मेरी तरह यतीम हो जाएं अचाहिए इसकी जरुवत नहीं इसे इसकी जेब में डाल देना और जब यह होश में आए तो इसे समझा देना कि मेरे काम करने का तरीछा कुछ और है इस दो प्रणा करने के फूल से मकमल से नाजुकाद अगारी साफ करने के लिए नहीं मेरा दिल सेहलाने के लिए है आजा अरे जैनेवन ये गोरे गोरे गालों पर नीला नीला साबन मुझे अच्छा नहीं लगता चला आज मैं तेरी धुलाई का चक्कर खतम करवाही देता हूँ एक बात कहूं सौ साल पुरानी तुमारे ये गारी है जिंदिगी में तुम कभी अंदर बैटे नहीं इंजिन निकाल कर तुमने बिस्तर के नीचे रख रखा है और अब इस बेचारी पर क्यों जुम धा रहे हो कितनी बार काया है कि कोई नौकर चाकर रख लो मां इंद्र साह है बहादर अपने ऐसे नसीब कहां जो नौकर चाकर रख सके हैं ले देख लड़की है वह कोई किसमत का चक्कर चला दे चला दे चक्कर तो चल जाएगा लाला मैं जरा अंदर जाओं जराक्यों बर खुरदार बिल्कुल अंदर जाओ तुम्हारा अपना घर है अशुक्रि आपके बागी सब तकाने देख लिए इस चिकाने को भी देख लो जो कभी वी मर्जंसी में पकड़ना पड़ जाए तो बावी जी नमस्ते ये कमाल कार्वी ओ तुम जिसे मेरे साथ देखते हो भावी बोलना शुरू कर देखते हो क्या इससे पहले भी किसी को भावी का था नहीं डालें इसे तो मज़ा करने की आदत है सुनो तुमने मुझे भावी कहा मुझे बहुत अच्छा लगो आज से तुम मतलब जितने भी लोग वहां रहते हैं उन्हें बेगर करना है मैं वहां पर एक शांदार फाइफ स्टार होटल बनाना चाहता हूं अच्छा अच्छा उन गरीबों को उस होटल में रहने की जगा मिली तुम्हारे दिमाग खराब है फाइफ स्टार होटल में वह जोबर गरीबी हटाओ जोपड़े तुलवाओ मकान बनवाओ गरीबों को बसाओ शायद आपके ऐसे विचार हों नहीं मेरे ऐसे कोई विचार नहीं है मतलब आप गरीबी नहीं गरीबों को हटाना चाहते हैं हुम हटा देंगे हटास सुनो महां पर एक खनवान जी का मंदर भी है तो इनसानों के साथ साथ आप भगवान को भी दरबदर करना चाहते हैं कर दो आप एक प्रेट की बाता हूं चमतकार हो गया है हीरा बाबुने बस्ती खाली करा दी वेरी कर्ट अब तुम ये कमरा खाली करो फॉड़ा आप जैनमन तेखिया हमारी पसंद जो काम सारी जिंदगी में नहीं हो सका हीरा ने कर दिया मुझे तो या आदमी सच मुझ का हीरा लगता है हुआ है है तुमने कुछ सुना में तुमारी जै कर दें है मेरे महंदर बाबु की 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 यह क्या गडबल है इरा गडबल कोई गडबल नहीं मालिक यह सब लोग तो आपका शुक्रिया दा करने आए मेरा किस बाद का शुक्रिया माल्क आपने इंस च्छोपर्व दुबर्वा करके लाला की रखेली में रहने की जगा जुदी और यां उसी बात की कि अरे जबर तुम जोगों की तो आबादी है एक तुम एक तुमारी बीवी एक आधे यह सब लोग यहां करके रहेंगे ना तो चाहल पाहल माची रहेगी है की नहीं चलो बाइयो एक एक कमरे में चार चार आदमी बजा चलो खाबरदार कोई घुशा अंदर तो ईरा मुझ से मत पुल्छो निकालो इंस सब को बाहर अरे लाला फिकर क्यों करते हो काली तेकरी यहां भी बुल्ण उदर भेला देंगे क्या बक्वास है यह अंदर आज जी किस से पूछ कर किस से पूछ कर तुम ने बस्ति उजाड़ी इन घरीबों को बेघर कर दिया जी आज आप तो खामकार नाट रहे हैं आज तो इन आपको अपनी सीने से लगा लेना चाहिए महिंदर भावो ने कितना बड़ा उपकार किया है इसका अंदादा नहीं लगा सकते हैं इन सब लोगों की कच्छी बस्ती को उजाड़कर इनोंने इनके लिए एक पक्की बस्ती बनाने का बादा किया है और तब तक के लिए इन तमाम लोगों को इस हवेली में रहने की इजाज़त दी है जैकी नहीं में मिर बादू महिंदा जी बाबची यह तुमने जिनने की में दूसरा अच्छा काम किया है कि अधिक अधिक कमरे में चार-चार चार से जाधा नहीं चाहिए भाई हाँ शाबाश इधर लग जा अगर यहां कई घड़ गया ना तो जिंदगी भर जटके देता रहेगा जटके जटके मतल समझती हो ना चंदगली धन्यवाद नमस्ते नमस्ते चली कि अरे घीरा तू कि अधर से गुदर रहा था जाने क्यों आपसे मिलने का जी चाहिए अब अंदर आओ आपने सारा बैंक बलंस लुटा दिया ना चंदे में हमारे लिए को शक होगे भी या नहीं क्यों खेरियत तुम्हारा का जनम दिन आ रहा है मैं उसके लिए नहीं मस्तिस खरीबना चाहते हूं मुझे च्छे लाख रुपए चाहिए तुम्हारे बेटे महिंदर की अब वो वो समझा रहा हूं कि तुम भी अपने बेटे को समझाओ जिंदगी का मकसद कामनी सिर्फ एर कंडिशन गाड़ियों में घूमना नहीं कुछ और भी है आपके जिंदगी का मकसद क्या है लाखो करोड़ो रुपए खरच करके लोगों के जूटी जय जय कार खरी ना माजी बाबजी ठीक ही तो कह रहा है चुप रहो तुम बाहर के आगदी हो अबर्दार जो हमारे बीच में बोलने की कोशिश की समझे इंकारी फकीर लावारी यही आपके कामने आएंगे जब बुड़ापे में आपके हाथ पाउपने लगेंगे और बिस्तर बकर के बैच आओग जी बामजी तुम्हारी आखों मेरे लिए तेरा अपना बेटा अच तक नहीं रोया मेरे लिए मैं कितना बतकुसमत हूं काश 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 तुम मेरे बेटे होते हैं मेरे गामें आओ डोक्टर अरे क्या बात है तुम दोनों की आँके शुरुख है डोक्टर मैंने तीरा को रोज़त दिखाना इसलिए तो यहां को मेरे आखों में आशु आखों को बुरी बात नहीं है तुमर्साहब आशु आखों के लिए जितने अच्छे होते हैं दिल के लिए उतने में बुरे होते हैं मुझे अच्छी तरह याद है कि जब मैं पैदा हुआ था तो मेरा बाप फूट-फूट कर रोया था मैंने उसी बख फैसला कर लिया को मर्साहब के शादी नहीं करूँगा अगर मैंने शादी कर लिए होती तो आज मैं भी अपनी आउलाद के लिए ऐस यहांने कि मैं अब इस घर में सर्फ इसलिये रहा गया हूँ कि शहर जाके दवायां खरित किलाओ बाबजी घर में सब नौकर चाकर मर गया है जो आपकी देखवाल नहीं कर सकते मेरे दोस्त लोग नीचे इंदिजार कर रहा है मैं शिकार पर जा रहा हूँ जाओ इस घर में जब तक आपका ये नौकर जिन्दा है ऐसे कामों के लिए आपको कोई तक्रीफ नहीं करने बूरीगे दवाई मेले आप मगर शहर बहुत दूर है कितनी दूर है बाबजी इंदुस्तान में तो है मैडम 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 उटल के अंदर ये कुट्टा लाना मना है लेकिन मैं अपने कुट्टे के बगार कहीं आती जाती नहीं यह वही न बात इससे कहते हैं गरम कुट्टा यानि की हट डॉग मैडम हमारे कस्टमर्स को एत्राज हो सकता है और फिर कुट्टे का फरोसा कहीं कुछ गंदा करते तो आप इस कुट्टी को नहीं जानते हैं मेरा कुट्टा है मेरा यहर वक्त मेरे साथ रहता उपता बैटा खाता पीता सोता है समझें कहां मेरे साथ ही खाना खाएगा और इसकी खाने के बिल के साथ-साथ आप मेरे खाने का बिल चोड़ दीचें है जब हम कुट्टे को अंदर आने ही नहीं देते तो खाने का सवाली पैदा नहीं होता अपसे नहीं कहा अपनी कुट्टे से कहा इसका नाम स्टूपिद है वैसे है आपसे ज्यादा समझतार स्टूपिद सुनो मेरा अंतशाज इहीं करना यह उपसे हैं मैं तो और स्टूपिद अलगायेम अपसे पॉट अरु आपसे हैं आपसे कईरा यह कुछ किरे इंक Aside कृष्ट्यल नहीं को कमेDamory के त्युक्त कृत इवल्किन कससे आए मैं कुछिक गोफ्यूच्ट अजारी पुप्यूच्यू पुप्यूच्यूच्यू फ 필요, बप्यूच्यूच्यू 一 द है द द द द द द कम ज कें आ द द द की agree ये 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 मे ज deg citizens चैंग सतास्टों sa isन में चैंगी, पराइस द द में पर कंगी करें परोन में देखसे taking में ऍद आ, आकल देख सातास्ति का अ कंगा उन भ्रेखसे आपके कुट्टों ने सारा आउडल खराब कर दिया सब गराखों को परिशान कर डाला कितना नुक्सान हुआ नुक्सान ये लीचे अगर ये भी कम पड़े तो घर पे फोन करके चेक मंगवा लीजे ओके जार उपैसे झाल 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 कर दो कर दो है और यह रहे पैसे यह तो तुम बाबु जी को देना बाबा ना इससे पहले कि पैसा हमें अपनों से दूर करे हमें पैसे को अपने आप से दूर कर देना चाहिए कैसे बाते करते हो भाईया भाईया बात ही कुछ ऐसी है आज सड़क पर चलते फिरते एक लड़की जैसी चीज से मुलाकात हुई थी लड़की जैसी चीज जी हां शकल सूरत से तो लड़की ही दिखती ही लेकिन मूँ खोलते ही काठने दोड़ती ही सर से पाँ तक दांती दा यूं समझ लो कि चलती फिरती तीजोरी तीजोरी किस की बात कर रहे हो ओई लड़ी जैसी चीज की लेकिन वह वह व्हामने भी वह करतब दिखाया कि उसका असर देखना तुम कप देख अगले जनम में अगले जनम में की आज के बाद सारी जिंदगी वह लड़ी भगवान से यही दूआ करेगी कि भगवन अगले जनम में मुझे किसी पैसे वाले बाप के घर पैदा मत किसी पैसे वाले बाप के घर पैदा मत करना लड़की जैसी चीज में हुँ अपने अपने आपको कुछ समझता है यहाँ, अगर तुम्हारे बाफ़े पर आदमी किस बास पर्वान करेगा, जी हाँ, अगर तुम्हारे बाफ के पास पैसा है तुढ़ाउ अपने दान aspect, sound music press madam में मालुम नहीं आज इस आपिने क्या किया है आज की तुम्हारी हरकत से तुम्हारे खानदन का तुम्हारी थेखा तुम्हारी देखा हू मेरे बाप तक मत जाना तुम औहीते पहले मेरे बाप तक मेरे बाप की सिसाइटी में इजट है पूसिशिह अन्होंने मुझे पढ़ है लिखाया है समाज में तमीज से रहने की काबिल बनाया है नड़कियों को छेड्ना उनकी ंपर कीचर उचालना इसके बाद एक लवज नहीं वर्ना क्या कर लोगे जाने केसे तू मधू मैं ऐसे लफंगे लावारस के सब्सक्राइब लोगों से डरती नहीं हूँ प्लीज ओमाइसे कलो यहां से है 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 इस आप मधू पनाने वाले ने पत्थरों में जान डाल दी है अरे यह तो कुछ भी नहीं है डिर ज़रा अंदर चलकर देखो है ऐसा लगता है जैसे दिवारों से मुर्पियां बाहर निकल कर हम सब से बाते करने लगेंगी चलो चलो कम मोहिनी हां तुम चलो मैं आती हूं ओके तुम लोग को चलो यह कांगसात वकील साब तुम पहुचा देना और कहना मुझे फॉरण कॉप जाए मदू क्या बात है तुम रोकी रही हो तेखी न बाबुजी अज राखी का दिन है हर भाई सबसे पहले अपने बेहन के पास जाकर राखी बनवाता है बेहन को आशिरवात देता है तुम भी कमाल करती हो तब तो वे रेगिस्तान में ठंडे पानी का चश्मा तलाश करती हो बेटी जिन लोगों की नजर में राखी की अमयत है उनके लिए वो दुनिया की सबसे बड़ी दौलत से ज़्यादा है लेकिन महिंदर जिसे लोगों के लिए राकी बंदन नहीं दागा है राकी नहीं सिर्फ राक है फिरा मदल को समझाओ रो मत मदल रोती क्यों लेक महिंदर वाव को मैं उठा कर लाता हूं मुझे उनके सारे ठिकाने मालूम है मैं इस घर का नोकर हूँ तेरी आंगे कभी भीगने नहीं दोगा सच बोलते हो सच बोलता हूं कसम खाता हूं किसकी कसम किसकी खाओ मेरा तो कोई है यह नहीं इस दुनिया में मा बाप भाई बहन जिसकी मैं कसम खा सको में इड़ी पर इड़ी नहीं पर नहीं शॉया अ यह यह क्या करीव मादम अपने भाई को राक्की बंडरीयो नहीं पर दो मुड़ी मैं इस लाइक नहीं हूं तुमने तो इस आत्मी को भाई बना लिया जो कि फेका हुआ एक ठुगरा हुआ इंसान है जिसने अपनी जिन्दिगे में कभी कोई रिष्टा देखा ही नहीं वो गंदा है मधू अस ठोकर खाने के लाइक है नहीं यह मेरे भाई है अगर कोई मेरे भाई को ठोकर मारेगा तो मैं इसके पहर काट दूगी क्योंकि मैं तुम्हारी बेहन हूं ना पेटा यूं समझ लो कल तक इस दुनिया में तुम्हारा कोई नहीं था और आज तुम्हारी बेहन है तुम्हारा बाप है शिर्चीस जिन्दगी की आग ने चला है चला कर मेरे दिल को जख्मों से भर से बर दिया था आज जब आप के प्यार ने उन जख्मों पर मरहम लगाया तो मेरा दिल भर आया से यगी नहीं होता कि ये सच है अगर यह सच है तो फिर वो क्या था सेर्ची जिसे मैं आज तक देखता आया हूँ और अगर यह सपना है तो बखाट घर मेरी आकर कभी न खुले सेर्ची सेर्ची नहीं बाबुजी कहो भाईया बाबुजी अरे कहा तुम ले जल्दी से राकी बांदे हैं अरे आप महिंदर जी बाबुजी यह दागे प्यार के हैं किसी का इंतजार नहीं करते जिसकी नसीब में थे उसे मिल गए अजय बाबुजी यह सब मुझे बिलकुल पसंद नहीं है एक एक मैरे यहाथ तुम्हे काम करने के लिए पुलाया था आके रिष्टे चोड़ने के लिए आंदा इस गर में कदम मत रखनाना चाब तक ही तुम्हें बॉलायाना चाहें हम्देख झाल झाल कि नमस्ते वकिल साब तुम जी मैं हीरा हूँ कुमर साब ने मज़ ले जाए यह कुछ कागजात हैं बहुत अर्जन्टी मखवाया हूना ने हाँ हाँ पही असा है कि इनको तैयार करने में कम से कम घंटा डिल घंटा तो लगी जाएगा यहां लगने नीचे कोई बाट में वही ऐसा करो तब तक तुम कहीं घुमाओ कहां जाएंगे साब आपका इतना चोटा है कि पांच मिनिट में तीन राउंड लग जाते हैं मैं यहीं बैठ रहता हूँ अच्छा ठीक है मिस सकसे ना यह पर पर सुड़ो अच्छा अच्छा बाई साथ माफ कीजिएगा मुझे ऐसा लगता है मैं आपसे पहले बे कहीं मिल चुका हूँ आपको आरी मिर्चियों का शॉप तो नहीं आप तो खामखा नाराज हो गए आप तो खामखा नाराज हो गए हुआ मैं चलता हुआ वहाँ आपकलीव को मैं चलता हुआ को शलता है उसको चलता तो फ tv कि तुमनें सिद्धी बात है कि खुल के बात करो यह गुल बात है क्या कर रहे हो अगिल साथ यही बात मुझे अभी पता चला है कि तुम्हें गोल है कहां लेकिन वह तुमारे पेपर यार हो रहा है उनको तो लेते जाओ वह आप कभी भीज़ा दिया या मैं को अच्छा सा तुम्हारी उस दिन की बात ने मेरी जंदगी को जंजोड करक दिया एक बहुत बड़ा किस्सा जो शायद मेरी जंदगी का सबसे बड़ा वाकिया है मुझे यात इला दिया कौन सा वाकिया मैं चोथी से थी मेईरी नानी की घर एक लड़का काम किया करता था बर्तन माज़ा करता था लेकिन सारी एस जबाने हंदी, Іंग्लिश, उर्दू, मराठी, उदी, पंजाबी जा手आ पानी की तरह बहुद्ध весь लेकर दातर už का बात शव्या थी जब आप जवाब नदे सकें तो लड़के ने कहा 14 साल हाँ उसके बाद पाढ़ने के लिए मैंने उसे किताब ही दे वो किताब उसके बाद में चीन ली उसे इतना मारा कि उसके बाद वो फिर आपके गर कभी नहीं है लेकिन ये सब ये सब तुम ही कैसे मालूम आप उस जोड़ी है जोड़ी में रहता है मुझे उसकी परवाह नहीं वो कहीं भी हो प्लीज लेचलो मुझे उसके पास चलिए यहां तो अंधेरा ही अंधेरा है कुछ नहीं से नहीं आता मैंने का था ना वो बहुत गरीब है और गरीबों के जिंदिए में स्वाय अंधेरे को लिखाई के हैं आई आई व अजै फिसन्म खिए शिंदी हम में का ले घाइ ब्हाया जी जाती हम एतवा करेंगरेन के परेणा फ्लकोंसा अंप हम एई यह तो वही किताब है लेकिन लेकिन बहु कहा है जिस इंसान को तुमने किताब दी थी उस किताब को तो पहचन ले इंसान नहीं पहचन ले लो में नानिमा से कहकर दूसरी किताब बंगवा लूंगी तुमना कर दो कर दो झाल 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 क्राम्जादे इस कुट्टे के पिल्ले को उठा के बार फेक दो पुदर जाओ हराम्जादे सीधी तरह वापस चला जा वरना आरे मशीन में इतने टुकड़े कर दिये जाएंगे के चील और कव्वे भी नहीं खापाएंगे हराम्जादे के पाल तु कुट्टो उसे मेरे हवाले कर दो वरना एक एक टुकड़े कर दोगा तरसकाब टुकड़े तुक व टुक़जे वरी नहीं तुक़जे स्थोल चाजे प्रुक़जे करें तुक़छो तुक़जे प्रह बुक़जे बुक़जे तुम्हें इस लक्कर गर में आज लेगा दूगा इंजर को पॉर्ड निकाना करना वाज लेगा दूगा रचाइज हुआ है कि ति अद्धर नहीं कि आज ओपको यह अगर तो इन पिछारे खरीबुने तुम्हारा क्या बगड़ा है अगर ये लकड़ जल गया राम सेंग तो इनके पच्चे भूखे मर जाएगी राम सेंग अगर कुमें भाइलर चाहिए तो मैंला के देता हूँ एचा मत करो राम सेंग राम सेंग राम सेंग अगया रोती क्यों है पगली यह भाई विसंदा है रँटर तो यह तो रोती को है तो प्सको भाइब है तो जो मे यह मिराथ, मिराथ कर, मिराथ वो क्यो, कहीं मिराथ वो जन्मार मिराथ वो क्यो तूने मेरे हाथ चेल लिये कहीं मिराथ वो झाल वो वो कि बाड़ा माड़ा थाज पुलाई माड़ा हुझ कि अ. पुल मुला हुझ हुझší झाल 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 कि अधिक यहां है शुक्त है पहचानतो लिया तो लग रहा था राम सिंग के लिए सारी दुनिया के साथ मुझे भूल गया हो गया तुम्हें तो कोई एक बार देख लिए नहीं भूल सकता है मैं तो तुम्हें हर वक्त देखता है पस पस इसने दिन उसे मिले क्यों नहीं राम सिंग की घर के बाहर भी कोई दुनिया है या नहीं है बहुत खुबसूरत दुनिया है मागर मेरी दुनिया तो बस अब इस घर से शुरू होगी और यहीं खत्म होगा और मेरा क्या होगा तुम्हारा वही होगा जो मेरा होगा और मेरा वही होगा मालूं था नहीं समझी का तड़के के विपाएगा मुझी बता मैं आती हो तो प्राम सिंग के गर के जिम्नाधारे मेरी है मेरा फर्ज और इनसान को अपना फर्ज फुद निभाना है आप पर नड़की किसा लटके हुए और मैं आपको कितने दिनों से कहां कहां धूंता भीर रहा हूं दॉक्तर के घर में नहीं मिले और मिले तो इस ठकड के घर में मिले आई बास तमझे मेरी संज में तो बात आ गई लेकिन लगता आपको बात समझानी पुड़ेगी जी मतलब ये कि आइंदा राम सिंग के बारे में कोई ऐसी बखवास की तो आपकी ये दूसरी आँख्वी में फड़कवाना शुरू करवाता हूं मेरी छोड़िये अपनी विकर कीजिये एक भेट की बात पता हूं महिंदर बाबु बहुत ना रान है आपसे आप कितने दिनों से नौकरी बरनी आए और रहन मुलाया अभी चलिए मेरी साथ कि एक भेट की बात मुझसे भी सुन लोगा अपने महिंदर बाबु से कहना कि मैंने उनकी नौकरी छोड़ दी और एक बात कहना उनसे कहना राम सिंह उसकी बैन की तरफ कभी बूले से भी आख उठाकर देखा तो मैं उससे बीच चुराएं पर खड़ा करके जिन्दा जला देखा है अज़ा है नमक खराम हीरा कहा है क्योंते है वी वाथ है नहीं गया थिए अप्रसी जलगए लेकिन बल नहीं है अश्कार की आलाद तुझ जिस हीरा के बल बूते पर अकडरा है ना उसी का पता पूच रहा हूं कहा है वह मैं नहीं बता हूंगा और मैं पूच के रहा हूंगा मैं नहीं बताएगा मैं नहीं बताएगा मैं नहीं बताएगा तो तू नहीं बताएगा इस रामजारे के चिस्ब से खून काएगे के कट्रा निकल दो अरे बुच्दिल बदा लेना है तो मुझ दे ले इस मजबूर तो क्यों इस मजबूर की डिगरी और बड़ाओ मैं तुमारे भाई को छोड़ दू तुमारे भाई को छोड़ दू अगर मैं तेरी बात मान लू तो तु मेरे भाईय को छोड़ देगा विलकुल तु मेरे भिर्वदकर मैं छोड़ दूगा तु मेरे भिर्वदकर तुम्हें तरियार हूँ नई चन्नो नई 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 चन्नो तेरे भीया के हाथ कटके मगर तो इसकी हिस्त के टुक्रे करके इस कमीरी के ठोकर में मत जाल चन्नो मीमा चन्नो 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 वज करुश लॉप कर दो कर दो लौ अ कर दो कर दो कर दो कि यह क्या क्या है चुल लेग गया मेरे बैंट की कि इसद में चालो यह आपनी बेहा है बेबाद करो जो जाओ कबाद चलो कर दो झाव है किए कि अच्छे कंचन रूख नियौ ऐस चाहिए। लख बांच अनॉ Ну मीं ट काओ बाव उना ऑगै चाह जनक, जनक क्जल Beetle ये था स्वार्ट जयमरषे जूत का व्जवयब यजब आधरे मुष्र लबसे लाप्सिंग लथ लाप्सिंग लाप्सिंग जयनो जयनो ब्रुन क्यो उतकत बजल मुझे है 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 कि इस में कि मैं जुदा पड़े मेरे भाई कि अपना किया हूँ एक भी वाद पूरा नहीं कर सका माइज़ार्ट जगसे आप यहा हैं, वहाँ पुलिस टेशन में आपको बुलाया है, पॉर्म, चलिए, आए, आए तुम बिलकुल फिक्र मत करो, हाँ, बिलकुल परवा मत करो, मैं आता हूँ पापजी क्या बात है बेटा, जी कुछ नहीं, किस से बात कर रहे थे फोन पर, वह, वकील साब से, क्या हो, पाउ जी, वो राम सिंग को वहार है न, उसका कतल हो गया है, कैसी, वो अपना मैनेजर रखी दा है न, उसका राम सिंग की बहन चन्नों के साथ कुछ था, वो उसके बच्चे क मा बनने वाली थी, लेकिन जब उसने हीरा को शादी करने के लिए कहा, तो उसने इंकार कर दिया, यह चूट बोलना भाबुजी, चूट बोलना है, यह मैं क्या सुनना है, आपने सुनने के लावा और किया ही क्या है, उट तो इस चार दिवारी के अंदर बैठे रहते हैं, और बेबस मजबूरों की जिंदगी से खेलने के लिए इस शैतान को खुला चोड़ रखा है, मुझा बालतर बात करो, तुम कौन होते हैं मेरे बेटे को शैतान बोलने वाले, यह शैतान ही नहीं मा जी है, हैवान से भी बत्तर है, आपको यकीन नहीं होता ना, क्यूंकि आ हाई, हाउ, हाँ, हाई, हुआ, हाई अब आफ, हाई, हाई, आफ, हाई, आरे, हीदा बाबू बहुद को जिस मत्तरो, दोनों को मार दिया, उँचला लाला, तु चल्ट बोला, लाला आपनी जबान कागो में रख वाजी देखे न आपने से अब तक तो काबू में रखा था सेट बहुत काबू में रखा था तुम लोगों की जूटी शराफत में आकर ये साला हीरा भी शरीफ बनने चला था ये लुच्चा तो शरीफ बन गया लेकिन तुम शरीफ कहलाने वाले लोग लुच्चे के लुच्चे ही रह गए चौप कर क सब्सक्राइब करने वाले कि जिस दिन छूप करूँगा उस दिन से तुम्हारी जिन के एक एक दिन ऐसे चला हुआ जैसे राम सिंग का इगर चल रहा है किसम पैदा करने वाले कि जाक्टर गोईल और कुमारी मोहनी की बियानों से अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि मिस्टर हीरा बिलकुल बेकसूर है अदालत इसे हीरा को बाहिजद बरी करती है और पोलीस को आगा करती है कि वो जल्द से जल्द असली मुझरमों को पकरने की कोशिश करे बिल्द में इसे प्रिचमत आध क्षामति है आध यरिटर ट्रिटर टिकेट मैने तुमें इसलिए था है यगर तुमें करण बढ़बर पसंदिए, कि अजरे पर जादे आध तो तुम वापस लॉट जाओ और तुम वापस लॉट ही जाओ नहीं माइंदर वाभून वापस लॉट मेंगा तो कोई चांस ही नहीं कारोबार तो मुझे बहुत पसंद है सिर्फ कुछ लोग पसंद नहीं और लोगों को ठीक करने में आप उनको कितना टाइम लगता है चुटकी वजाया आदमी साथ नहीं यह इतना आसान नहीं क्यों कि यह तुम्हारी बंबई नहीं मेरा इलाका है अपने अलाके में तो कुट्ता भी शेर हो जाता मेंदर बाभू और वैसे अपना पाला आज तक सिर्फ भॉकने वाले कुट्टों से पाथ कुछ कुट्ते ऐसे भी होते हैं जो सिर्फ काटते हैं भॉकते नहीं मेरा नाम हीरा है गले लग जाओ न तो हार बन जाता है कई हालक से नीशे उतर गें तो चीर के रखते होगा उस हरामजादे ने मुझे चलेंग दिया है और वो आएगा जरूर आने जाने का रास्ता सिर्फ यह है उसको खतम कर दो उसकी लाश के टुगड़े करके इन पहाड़ों में बिखेर दो नदीवा भादो मैं तुम्हें वाल कर दूगा लेकिन याद रहे तुम्हें से को पचाना नहीं जाना चाहिए काम वालों को ऐसा लगना चाहिए कि जैसे वो खुद ही इस चगा को चोड़ बात का पाव जी के कानता की ख़वर नहीं पहुंचेगे जी बिल्कु बेभे कर रही है वरना मैं तुम्हें जिन्दा काड़ दूगा पदारा पनी काल चेतलू कंदलू तीसी काखलो गंदल बुड़ा परिस्ता ना सावी रंगा अनुआ अन्ता दे मैं अधतर पानकिया अपनी मंजीरे पावे बना दू आगा ओ ठीका चल दीकार अनुद तो आना बंदुपनी गोड़ते बिज उड़ाई देई तुझा भेजा उड़ा है का तो दो रूपा में इसल से नामे लेली अभी चल निकल निकल को को कि अईल से लोगें हाई झाल बंपद राल पर्वु वेर गुट्टरा वालेंची पेड़रा यह गुरू, मी काल्लु, चेतुलु, कदमुलु, तीसी, नर्की, कागलु दप्रल केस्तान जपन गुरू देवरा, इज़िटेरियन मनिशी, माफ्सो गुरूंची माड़ लाड़तन ना पाजी बली एज़ डिजाइन ना वेखो, तीसी है पार दितने टुरूंवस्ते दस वा प्राजी थोटकी कीता जाए मैंने तो माफ्सी करते पाजी बजरंग बली एज़ डिजाइन नू वेखो, तुसी हत पहर दितने टूरंवास ते एल्लार यासी अपनी मन्जी वेच्छु मैं खड़ी करदा आजी मन्जी एंड डई एनन तुन्डु तुन्डँ वेट्टी आतले तुखी पोला पातिया अमा सर अधिक अगा मोयंदर सर उननके रम्ब कास्त तरायन सोना ल्या अमा सर एपपो ना नूनके आजोला डबल कास्त तरायन सोना आज सर ओरुमा यह नम कास्त वेडूमा ओरुमा माड़ा पायले पोतानो भेजो ना थी जात आप जाजो उलाडवानी वाद करेच आदा पायले नेशो बहुन चालकुट नादा बोशे जाए इई आमा के शेश कर वेँ? ना ना जाला बास कोरेदे बो जानेँ चलोड़ ना नो बास निये जाए ना अजे पारएक्ट बास निये जाए ना ना लो बजरंग बली यह वही लोग है जिन्होंने मुझे बुल्डोजर देकर बेजाते बोले जोपड़े तो डालो भगवान को निकाल डालो बोले घरीब लोग तो फोकट में रहते ही हैं भगवान भी जमीन पर किराय नहीं देते हैं निकाल डालो लेकिन अपन को देख जब दो बड़े आदमी बात कर रहे होते हैं तो बीच में नहीं बुल्ड समया अजीव जी मॉडल बनाया तुने वगव अच्छा की आएकी बनाया है चार-पांच बनाता ना तो तेरो को जमीन से क्या आजमान से भी बुला देते अजीव जाएक प्रश्चा को जाएक प्रश्चा रहता है आज़े देख एक और मॉडल अब हो हर नामे इधर आवे चपकू पावजी बावजी मुझे मतमाना पावजी आप दूसरों को मारे तर लाग मुझे नहीं थी आप मुझे महानागे तुमयरी महा बैनफी माइन है याज़ी दोक्वारी माइन एक महनफ एक माय है जोह, भॉड़ी माइन पीर भी सालिक को आप जबकता रहता था कहलता वाजी क्याना कि पूरे मालिक की संगत तो बुरे काम नकरू जालू चालू आई बात समझ में आगई चल निकल निकल अच्छा बचलता हूं नमस्ते हैं राम राम साहिद कौने तुम है मस्का साहिब आपने गंगुगनपत को भूल गया क्या साहिब लगता है पूराना स्टोरी भूल गया साहिब आख्छा सुनने को पड़ेगा याद है साहिब तुमारे घर में वो तुमारे दोस्त का भेन था विद्या उसको बच्चा हुआ था हां हां गंगुग तुम हो आविज साहिब स्टोरी सुनाया तब याद आया ना साहिब कि अज़ा आए अगरे निचे उत्रों यह आपका घर है क्या साहिए अधार दूर्वाद बंकरो आए पैसा वाइसा बेजना बंकाई कुकिया साहिब पांट सो रुपए हाँ अधि शिगर कट्माओ सीदा बंबाई चाओ तुबारा इधर नजर आये तो एकनी मुद्द के प्रशोर्शिप परगए ऊगरे मुर्दबार निकलोगा गिरा अनम के ला अज़ना भना आ अरे अरे मेरे कुई यारे तेरा नम कईलास नात है तो पाहीक कुमा मेरे कुट जेल सालिया पाप तु किया और जेल में जाएंगा मैं अभी बुड़्डा हो गया इसलिए मेरे को खूल देता है त्यवा शपत मैं भी तेरे को बता हूंगा रेक उत्रिया क्या मतलब मतलब तुमने मेहंदर बाबू के खिलाफ अधालत में गवाई दी है तो इसका फैसला तो हम करेंगे ना अधालत में मैंने जो कुछ बोला सच बोला सच बोलना को पाप है क्या पाप तो नहीं लेकिन बूरी बात जरूर है जाबे जाबे डाक्टर साब को जरा कौन हो तुम बापने के बापने कमाई करते हैं तुम अधाल बच्पन में उसके महनत की कमाई शराब में उडाय करते हैं अरे जान दोना मिम साहब तुम तो जानता है शराव आदमी को पुट्ता बनादेता है कभी तो मेरा हेरा मेरे को छोड़कर भात कर इधर किदर आ गया लेकिन हीरा तो कहता है कि उसका तो सब कुछ है उसको तो बहुत बदे मेलों में होना चाहिए तुम्हारा बाप कितना बुरा है उसमें हीरा को कैसा आनात किया लेकिन दो दिन में कुछ खाया नहीं पीया भी नहीं फड़ा पैसा मिलेंगा तुम जितना कहोगी मैं दूंगी कुछी सब कुछी बता दो रवसाब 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 यह सब कैसे हो गया कुछ नहीं बेटे एक आवा चुदी आए और सब दितर बितर करके चली यह कैसी आनी थी जो सिर्फ आपके आपके आपरवादी पहला कर चली गई है कि आई अई है संगया बच्पन से लेकर जवानी तक सुभर शाम के मेरा ऐसी यह आँद्यू से पाला परतरा आहे वो लोग समझते हैं कि अदालत बेंके पात कीचागी रहा नहीं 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 आप फिलर मत कीजिए रोक्साब इस खेल के मैच खेलने की 25 साल से प्रैक्टिस है मुझे करबड़ी सेफ इन कपड़ों के हैं अब तो हुलिया और जबान पदल के असलियत पे उतरना पड़ेगा झूल लुट नियूश्यूंग इस जिक है बिटे अगासारव जिन्दुगी का हार में अच अपन ये उनिफोर्म पहन का खेला है कि यह तो बीच में थोड़ी देर के वास्ते इंटरवल हो गया था अभी मैंज फिर से चलू कि यह लो डग साब कि यह अपनका कफन है काला कफन अगर आप उनको कभी कुछ हो गया ना पुड़ा देना कि अब महंदर बाबू के खिलाब कोई गवाई नहीं देगा कि यह तुम लोगों ने डॉक्टर कर आधा ना मैं तुम लोगों की वह खालत करूंगा दुनिया का कोई भी डॉक्टर तुमारा इलाज नहीं कि अब मैरमानी करो मैरमानी करो प्राइच कि अटने कि अब आधाव हुआ भाबो कि वारी देवे चम्चों पर हकूमत करने वाले कमीने बाहरा तेरे गाउ में तेरी बस्ती में तेरे मकान के सामने का होकर हीरा तेरे को चैलिज करता है बाहर निकल कि यह चुपा हुआ है माँ बाबुजी ने से सर पर चड़ा रखा है और ना एक बूरे कम्जोर डक्टर पर हाथ क्या उठाता है कमीने अगर मां का दूद प्याए तो मेरे सामने या एक ही पट्के में सारा दूद ने निगाल दिया तो मेरा ना भीरा नहीं साले कि इस साले बाब बेटे के दोनम मिलकर दुनिया को लूट रहे हैं आप साला चंदा दे कर यतीम खाने बना कर लोगों पर भाग जमाता है और यह उसका बेटा कंबक्त गुन्डों और मवालियों के जोर से गरीबों पर जल्म करता है अराक मैं पूछ तो हूँ कि अवजर तुभारे भगवान को को गाली दे को इसके मूपर ठुक है तो कि तुम चुप रहोगे आज उसी भगवान को एक गंदी नाली का कीड़ा एक ऐसान व्रमोश कब मजाग क्यों राता है कभी बेटा बनाते हो कभी राकी बांग कर भाई बनाते हो कि अब अपने मतलब के लिए कि वना राकी का ये कच्चा दागा क्या चीज़ है और इसकी जगान लौह की जंजीर में होती ना तो अभी तुम लग अपनी बैमानी की तल्वार से काट कि इसके टुक्रेट कर देतें कभी सब्सक्रा कोई बार नहीं निकलता कि अब बांप अब बेटे ने बिलकर चुलिया पर लिगा है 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 मेरा जबान को लगाम दे वरना वरना क्या करोगे गोली मारोगे आ मैं गोली मार दूँ आहिरा ले मार गोली दुनिया को इस घर की असलियत का तो पता चले यह तो पता चले कि सिर्फ बेटा ही नहीं बलकि दानवीर धर्मवीर गरीबों का बारिस वे सहारों का अंदाता भगवान का अवतार कुमर रनबीर सिंग पंदूक उठाकर गोली चलाना भी जानता है अब बाबुजी यह क्या कर रहा है आज जाम हो नी मैं इससे जिन्दा नहीं चोड़ूगा आप जिसे बार ने जा रहे हैं यह आपका अपना खून है यह आपका पीटा है मुझे कंगू ड्राइवर ने सब कुछ पता दिया है चालिए बाबुजी अरे क्या हुआ सेट बस क्या डर गया क्या चलाना गोली अरे जाता किदर है कसम से बंदूखा जब उनके हाथ में होता ना कब का लंबा कर दिया होता है हुआ है सेट आज ही राज जाता है मगर याद रखना तुझे यहां जिन्दा नहीं छोड़ूगा सेट तेरी शराफत के जंडे एक एक उखार के फेक दूगा सेट पाभूजी जिन्दगी ने उसे बहुत सताया है उसे अपना लीजिए वह बहुत दुखी है वह इस बाप से ज्यादा क्या दुखी होगा जहीं जानते हुए कि उसका बेटा दर बदर की ठोकरे काता है उसे अपने घर नहीं ला सकता अपनी सीनी से नहीं लगा सकता उसे उसे एक बार बेटा कहके नहीं पकार सकता हुए है। वही है। है मैत उपसे भीग मांता उड़ा वह दूखाता है। मेरे बेटी से कभी मत कहने कि मैत उसका बाप हूँ। वह मजबूर बाप है उस सम migrat के डर्ठ से अपने अपने खुन को अपना खुन मेरे ते सकता मैत अबेटी से मत कहना यह पीटी से मत कहने हो भी, पत कहने हो से कि मुस्का बात पॉरा, पाणि शुलेजाओ कौन लोग, मालूम नहीं मुझे मालूम नहीं, मुझे नहीं, मुझे नहीं माहिंदर वाभी वीड के बीचे खरे देखे थे माहिंदर धेरो मैं कदा रोग जाओ तुमने हमारे पकान को गाली दिया है लोग जाद तुम्हें बाइंदर ने बढ़काया है तुमने वहारे देव तो गाली दी है उसके शैतान बेटे को भी गाली दी है उसकी असलिये जानना चाहते हो यह बगवास करता है हालो, मारो, मारो, मारो अले जीवी, मारो वीजये, मारो, मारो खरके दे ऐखके देख वाके गाली ah अभी जान पाकी है जिन्ता है अभी मारो मारो इसको यही तस्तूर है सुलियां का अमीरों को हाथ जोड़ो और गरीबों का सर भोड़ो मैं पूछता हूँ इसका कसूर क्या है यही ना के मुझ्चा ऐसे गरीबादी के लिए इसने आवाद उठाई गरीबों के खूल से अपनी जिंदगी रंगीन करने वाले अमीरों के खिलाब बास उठाई देख यह रहे हो उठाओ पत्थर और पुचल दो इसका सार माल डालो चलहादो दूली पर दबादो इसकी आवाज को आपनों का मिलेगा अपनों के काम नहीं आएगा और किसके आएगा वजटो वेज़े एपने कावल नहीं है तुम नहीं जानते सथ बूलने वाले गोल में या पत्तर ही पड़े अब उड़ो चलो एको यह तुम्हारे साथ निल जाएगा किसी के साथ निल जाएगा यह लेर साथ जाएगा मेरे साथ सर्ट जी अब कैसे हो गटा सारी रात बेचेहन थे तो सर्ट जी अब क्या है कभी मेरी जान लेना चाहते हैं कभी मेरी जान बजाने के लिए मेरे खुण बर अपना खुण बहाते हैं आजा आपके हाथों में बंधुक थी ख़ाज आपकी आखों में आसो है वक. वक. यह रास क्या है बढून S 해서 क्या चाते हैं 우 있지 बोलिए सेटजी क्या चाते हैं आप बचसे क्यो मारना चाता है तुही राक। बोल बचसे जवाब दे महिंदर क्यो जुड़ बुलागा अशे बचसे मैं तुड़ जवाब बंगता महिंदर बचसे जवाब बचसे बचसे मापकी जवाब लिए आज मेरे शबले का पेमाना चंद चुका है अशे सिंधा निचोड़ वा मैं इसकी काल केश लूगा मैं इस पाप की पर्चाई को मिता करचा आप बचाए बचसे इसे मारने से क्या होगा मार नहीं है तो इसके मन के अंदर जो बुरा आदमी चुपावा उसे मारी, निकाल दीजी उसे इसके दिल से, शरीर पर खोड़े बरसाने से आत्मों को कोई फर्क नहीं परता भाबुजी, छोड़ दीजी से, इसकी तरफ से मैं आप से माफी मांग देता हूं जाने दीजी से दरसल भाबुजी, सच बात तो यह है कि मेरे कदम बड़े मन्हूस है, मैं जहां भी गयाओ मैंने बरबादी पहलाई, मैंने जिसे भी अपना या तो बगयर हो गया, यह तुश्मन हो गया या थे, इस दुनिया से ही चलागी, इसलिए यह घर बरबाद नहो, मैं, मैं ही यह अब यहां से नहीं जाओगे, मैं इंदर बाबु, अपनी जिंदीगी के रास्त, अपनी तक्दील की कदर करो कि तुम्हे ऐसा बात मिला है, अगर इनके चरणों की धूल तुम्हे मिल जाए, तो तुम्हे अपने आपको खुश्क्समित समादा चाहिए, चला, माफी मांग जब तक बेटा अपने पापों के लिए अपने बाप से माफी नहीं मांगता, उसे भगवान भी माफ नहीं करते, बड़ा अच्छा मौका है, पकड़ ले पाउर अगर ले ना, इनसे माफी मांग, इनसे माफी मांग, सब ठीक हो जाएगा, दोनों तुस्से बड़े है, चल जल दिकर, जल दिकर, जल दिकर, जल चल अबजी, पजिए माफ करती ची ख्रूँ कर सकते हैं ख्रूण कर दो. फ्रूप गुम कर दो. खिर को शुम कर दो. । जी बबबजी, तेरा ये धुन जो तुम अभी गुना रहती ये, जी बबबजी, ये मेरे बच्पन की एक्याद है, जब कभी भी में मौच में होता हूं तो, विद्या देवी का ये गाना गुरूना दैता विद्या देवीब, वाव वाव वाव, गाने बजाने की बात, मैं तो समझी थी कि अब इस हवेली में कभी गाना बजाना होगा ही नहीं, क्यों नहीं होगा, देखी ना बाबुजी, आज मेरा जनम दिन है, और पूरी हवेली पर उदास ही छाई हुई है, इसलिए मैं भी खा लवीब बर्दे जू यू, लवीब बर्दे ज्या मादू जिसकी बीवी बोरी असाधी बडा नाम है, जिसकी बीवी बोरी असाधी बडा नाम है पुलिस को तकलिफ देता है साइब वो विचारा लोग खापी कर आराम करता होएंगा यांदेव मेरे कुपूक नहीं है मैं आई साइज तुम्हारे को सलाम मारने को आयाता है सलाम मारने का बच्चा निकलेंगा चीक मारेगा तो सडेला कुता निकलेंगा कि सड्सड के मर जाएग अरे कुतलर्या चाहिए तुम तुरा सकेसकेस कि आभडा खोड़को छोड़के गया थारे मेरे बेते। यह बढ़ी मर गया था तेरे बिना कि यां क्या कर रहे हो तुम आया था तेरे कुधूने को पर यह मिला शालाक का एलाश तुम के लाशनाद को कैसे जानते ये बाद में पूछूँगा पहले ये बताओ मैं किसकी उलाथा बताएंगा पर मेरे कुछ दिन में दारू ने मिला रह, मेरे कुछ चक्कर कर आता है ना उटा किडर मिलेंगा? मिलेगा हाह पहले बताओ मेरा बाप कौन? देरा बाब किया तेरे मा के बारे में भी बताएंगा लेकिन देled के लिगे सबॉक क्या है दारू अंदर जाएगा मैरा गलास घिला हो जाएगा बात बाहर निकलना शुरू हो जाएगा करें हडा तुम सीरे से बता दो बबापूल कौन है मेरा बाप वो तो बहुत बड़ा अदमी है, तु सुनेंगा तो बहुत खुश होएगा, और तु देखेगा, तो कूदी मारने लगेंगा, हाँ तो बताओ ना, कौन है वो, वो इतना जल्दी कैसे बताएंगा रे, तुम बाप बेटा मिल जाएंगा, तो हम लटक जाएंगा, ना मैं तुम से पूछता हूं मेरे बाप कनान के है, और वो तो बहुत बड़ा अदमी, दिवाशपत बहुत बड़ा अदमी, तुम देखेंगा तो बहुत खुश हो जाएंगा, लेकिन इतना जल्दी जैसा, अच्छा है, हम तुम को तेरी मा का नाम बोलता है, उसका नाता हो वि वो तो बहुत बड़ा अदमी है, तुम देखेंगा, खुश हो जाएंगा, लेकिन इसका नाम क्या है, मेरे बाप का नाम क्या है, बहुत बड़ा अदमी है, तुम हा मैं वकी उप्ता, मैं, कभी-कभी इंसान अपने पाप का एक छोटा सा पौदा छोड़कर भाग जाता है लेकिन किस्मत उस पौदे को एक पेड़ बना कर उसके सामने खड़ा करती थी, जैसे मैं आज आज आपके सामने खड़ा हूँ ज़रा देखिये वकील साथ, उस वक्त में छोटा था, कमजोर था, बेबस, मासून, बड़ाब जवान थे, आज आप पूरे हैं, कमजोर हैं, बेबस हैं, और मैं जवान हूँ इनसान को अपना हिसाब किताब इसी दुनिया में चुकाना पड़ता है, वकील साथ, जिस बच्चे को आप लावारिस और खलंग समझ कर फिकवा आए थी, आज उसी लावारिस के साथ आपकी बेटी प्यार करती है, क्या, वोई कहानी आपके घर में भी दोराई जा सकती है वकील साथ, आपके घर में भी एक लावारिस पैदा हो सकता है, क्या आपके बार भी आप उसे फिकवा सकेंगे, नहीं वकील साथ, आप ऐसा नहीं कर सकेंगे, क्योंकि इस मार्त पक्पीर, आपका मजा कुड़ा रही है, यगीन नहीं आता ना, तो अपने बेटी से पूछ करती हूँ, मुझे नफरत है इस तौलत से, इस जोटी इज़त से, आप ये समझ लीजे, कि आपकी बेटी पैदा होते ही मर गई थी, या फिर हीरा के साथ आपने उसे भी ठिकवा दिया था, और फेंकी हूँक उठाया नहीं करते, ये आप ही का बनाय हुआ अरसू है, चलो मौनी, अपने घर वापस लो गया, क्या, हाँ, तुम्हारे पिता से जो मुझे बदला लेना था, वो मैंने ले लिया, उनकी आखोंगे सामने तुम्हारा हाथ पकड़कर, मैं तुम्हे ले आया, और वो मजबूर खड़े देखते रहे, बस, मेरे बदला बदला लेना था, मेरे बदला पूरा होगे, जाओ, कर जाओ, मैं लोटकर जाने के लिए तुम्हारा हाथ पकड़कर घर से नहीं निकले, जिंदीकी भार साथ में भाने के लिए निकले हो, नहीं मैंने, मेरा साथ कोई निनिबा सकता, मेरी तक्दीर मेरा साथ में निबा सकी तुम क्या निब मेरीन defense 3 नहीं तon उने इस तुम कि बहुत बगए बापकी बेते है बहुत बड़े बाप कब तुम कैसे जानती है मैं जानती हूँ और आज मजबूर होकर कह रहे हूँ तुम्हारे बाबुची को दिया हुआ वजन दोड़ रहे हूँ तुमको भर रनवीर सिंग के बेटे होई रहा रनवीर सिंग मेरे मेरे पिता वो हूँ वो जानते हैं कि मैं उनका बेटा हूँ हाँ वो जानते हैं मगर मगर मजबूर है हाँ मजबूर है क्योंकि क्योंकि वो मुझे अपना बेटा नहीं कह सकते हैं दुनिया को क्या जवाब देंगे लोग क्या कहेंगे कोवर रनवीर सिंग दुनिया जिनकी शराफ़क की कस्मे खाती है उनकी एक नाचायस एक नाचायस ऑलाद जिन्दा है इसजब खत्रे में पड़ रही है तुम्हारे बाग की तरह मेरे बाग की इजद भी मेरी वजह से ख़ती न पड़ रहे हैं और शायद यह जागते हुए यह जागते हुए कि मैं इतने बड़े बाग का बेटा हूं तुम यह सोच कर मेरा हाथ पकड़कर अपने बाग की घर से चल्ए आइए खेरा, इतनी गिरी हुई बात किये तुमने आज तुमने अतने आपको मेरी नजरों से गिरा दिया है मैं तुम्हें प्यारे नहीं करती, तुम्हारी पूजा करती हूँ जिन्दगी में पहला मर्द देखा जो अपनी इंसत करवाना जाता है यही सोचकर मैं घर से तुम्हारे साथ निकल पड़ी थी लेकिन तुमने मुझे काली दी है हीरा काली दी है मैं तुझी समझी थी कि तुम इतने बड़े बाप की बेटे हो यह सुनकर तुम खुश होगे क्या करूंगा इस खुशी का और क्या करूंगा ऐसे मजबूर बाप का बेटा बनकर जो अपनी अउलाद का अउलाद नहीं कह सकता इससे अच्छा तो मेरा वो बाप गंगू था जो शराब के नशे मुझे बेटा तो कहता था मैं भी अपना सीना ठोक कर कह सकता था कि हाँ यह मेरा बाप है अगर यही बात है तो मैं तुम्हारे प्यार की कासम खाकर कहती हूँ कि मैं इस का सकत कभी भूल कर भी किसी से नहीं करूंगी कि तुम किसके बेटे हो और तुम्हें भी कासम है कि तुम यह बात कभी अपने जबान पर नहीं लाओगे मुझे माफ करता है जिन्दकी में मैंने इतने धोके खाएं कि अब अपनों और वैरों को पहचानने में मैं खुद धोगा खा जाता हूँ जो तुम्हें को और संकर कर चूँ क्या कहा था न उचल पड़ोगी बता लड़का चाहिए या लड़की ओ पद्मा यह लड़का लड़की बीच में क्यो लाती हो जवानी याश करने के लिए होती है मैं तुम्हारे बच्ची की मा बनने वाली हूँ पद्मा फिर वही घिसी बीटी बाते हैं जिस लड़की को देखो हर तीसने मेने शुरू हो जाती है मैं तुम्हारे बच्ची की मा बनने वाली हूँ ये, ये तुम कह रहे हो मैं तुम्हारे ब Chick Garda मैं तुम्हारे क्या मैं तुम्हारे बच्चे आता था सक्ता है कियो सच्छी बात पढ़ भड़ रगशा के का देख रही है अरे मेरे गले पढ़ना है तो बजार में जाके इन नो और भीटा जान दो जरा पदमा माँ बनने वाली है तो मुझे कहने लगा कोई बात नहीं है गर पाथ करवालो जाओ लालकले की उची दीवारों बचर जाओ वाजा के नारे लगाओ कि तुम मेरे बच्चे की माँ बनने वाली हो और अगर फिर भी तुमको तसली ना मिले रेडियो सिंगर रेडियो स्केशन चली जाओ मेरी बदनामी के गीत जाकर गाओ आप चुपा हैं पूर्जाब ठान रखिए आप बेशक खामोश रहें लेकिन मैं खामोश रहने वला नहीं मैं अख भी बेटी की इनसाफ चाहूंगा जाहे मुझे हीट का जवाब पत्थर से ना पड़े मैं पीशे रटने वला नहीं मैं इनसाफ लेकर रहूंगा मैं अपनी विस्यत बदलने आया यहां यू महिंदर के नाम आप मैं कुछ नहीं करना चाहता है उसके नाम ऐसा क्यों दूंद्र हो और अधार मर्जर भाट दुख होता है लेकिन अधार हो और नालाइक तो परताश नहीं होता है प्राणी बसी यह देदरी होगी, इसी हलमारी में बाबुजी इस कमरे में किसी को नहीं आने देते पित्या, पित्या कितिस्पिर यहां इसका मतलब पित्या कुमर साथ से प्यार काते थी अजिए और यह दोस्त वकिल साथ मेरी वकिल साथ मेरी यह वसीट चुराने आदेप यह वसीट मेरी चुराई यह बहुत शर्मिंदा तो आप होंगा अपनी बेटी के सामने, जो यहां जाओ इसी घर में सो रही जिस वक्त उसे अपने बाप के असलेत मनन पड़ेगी वो भी आपसे उतनी नफरत करेगी को साथ जितनी मैं अपनी अपनी वालाद से खरता हूँ मैं पुछाता हूँ आपसे आपके लिए बेटरी ही लुगा क्या तुम यहां से तफ़ा हो जाओ जाओ यहां से निकलो अरे यह क्या कर रहा हैं जरा से खलती के लिए बेटे को खर से निकाल रहा है मुझे ऐसी जली लालाद नहीं चाहिए इस गर में अगर तुम्हे अपनी से गशाओ फीज़ा आपके लिए बेड़ा के साथ बहुत हमदर दिये तुम भी इन के साथ तफ़ा हो जाओ जाओ यह यहां से अपजाओ हिरा सिर्फ तुम्हारी बाप की जाजाद का वारिस नहीं है बरके मेरी भी सारी जाजाद उची है आपकी जाजाद वो कैसे है उसकी माप की सारी जाजाद हिरा के नाम कर भी थी कि मैं तुमारे साथ साथ मुझे भी फुटबात पर आना पड़ेगा अब अगर तुमने ज़रा सी भी देर गी याद रखो तुम्हें सिंदी की बन प्रीक मांगी पड़ेगी तुमारा भी पोई आलोगा जो कली राका था तुम्हें तो उसे नौका रखी है लेकिन वो तुम करना होगा और मिटाना होगा मैं तुमारे ले यह प्लाइगा रहागा है पाबजी कुम्हें तुमारे बाप जिंदी की देर चुके है और तुम्हें सिंदी की शुनू कभी है तुम किसी भी तरह कुम्हें साप को लेकर के चड़न मारे कंचो मेरा मेरा को मार डालेंगा वह साप को चंदर मारे में कुछ बदमाशों ने किये रखा है उनकी जानको खत्रा है तुम जल्दी से माँ पहुचो मैं पुलिस को लेकर आता हूँ महिंदर बाबु के गुंड़े उसे बुदी तरह पीट रहे कहाँ चंदन वाड़ी में ज़िए वाप चालने वाजाए का दूरू, आखिर बारत क्या है? कौन है यह अधरी? यह मरे हिरा रनबीर सिंग को जान से मारना चाहता है तो मारे बापने पेजा है क्या? यह चंदरवारी कहा है? चंदरवारी उस पहारी के पीछे है और इसका शोटकर इधर से है समझा, मैं से समखसी हो समझ कि जा वकील साब, सब दीके जा फिकर मत कर मैंने ऐसा महरा फिट किया है कि बाप और बेटा एक दूसरे को बचाने के लिए यहा आते होंगे बाबजी बाबजी हीरा हीरा इरा बाबजी इरा इरा बाबजी इरा बाबजी इरा तुम ठीक हो याह वाजी आप ठीक है मैं वाकील साबने कहा कि आपकी पुछ कर मनता ऑची छूशिए बबबबबबब ये क्या क्या बबबबब युले ले तुमने फना खून बादी ऑची वहनर इसब क्या हो राओ यह खून नहीं है बच्चा, यह तो दारू है, जो जिन्दगी भर तेरे नाम पर पिया है बच्चा, मैंने तेरे को इत्ता दुख दिया है कि मैं नरक में जाएंगा पंद्यवा शपक, अब ज़रा इज़त से जाएंगा ना, है ना बच्चा बच्चा, कव्ड़ में जाएंगा ना, कहते है पंदयशन, पुर जाएंगा में ना, क्या है, ही आप civ towel बचonders restaurant प्छूर झाएंगा मिप MP का प्सक का झाय जा मोईगा तुमने मुझे खर से बेज़ब करके निकाला था आज मैं तुम्हे दुनिया से निकाल दूगा महंदर बाबु ने आपके सारे आद्मों को आपके खराफ कर दिया है ये चाबी हीरा बाबु ने मुझे दी थी शेह उसलमारी की है इसमें सारे हत्यार है आगे बड़ो चुहे बड़ो रुक जाओ आप उनसे कहो के आपने आपने हाथ्यार पैंक दे बोलो हाथ्यार फैंक दो अब आपना समंचा मुझे दे दो और मेरा दवाहाना तुम लेलो रुक जाओ वरना ये थर्मामेटर मूह में डाल दूगा वर में जाओ पॉली स्टेशन पर अब हावाल आप क्या हावाद खाया यह आपने बहुत अच्छा किया अरे पगड़ो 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 है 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 कि अब है है अब आप आप यह रहा तुम्हारा थर्मात्मा देख लो इसका असली रूप तुम्हा सहाब बहुत दिन हो गए और आपने बच्ची खबर तक नहीं ली मैं तो सोचता था कि मुझे बुलागर आप यह कहेंगे लड़की आपकी हो गई और लड़का मेर हो गया सोचिए आपके भी जवान बेटी है अगर उसके साथ सब कुछ होता तो आप क्या चुप रहते हैं आपकी खामोशी ने मुझे मजबूर कर दिया है हुमार सहाब आज या तो इनसाफ होगा या मामला साफ होगा इस खामोश है भाईयो बढ़ो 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 बढ तार लुभा देрал के बढ़रो इस खामोशी महां बार रारा ग्रिया था बारा बलाने कि नहीं अएज़ दे एंग सो अचा हम दो हैं जए भाइब लुटे लो औरहा है अगर्श ठीर है हुआ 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 है हुआ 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 हु अपने किये की सजा तो हर इनसान को बगटनी पड़ता है लेकिन अपना चुर्म कबोल कर लेने से उसकी सजा चेलना असान हो जाती है चल बाबुजी के सामने चल अपना चुर्म कबोल कर चले इंसाफ तो मैं तुझसे मांगता हूं लाला तुझ जैसे खुदगर्ज इनसानों ने मेरे बेटे की जिन्दगी बरबाद किये बोल क्या सजा दू तुझे लाला बोल बोल तुझे लीजे ले आया महिंदर को चल माफी मांग बाब जी मुझे माफ करती जी तु मेरे खुन नहीं तू तु मेरे गुजरेओ किल की वर कालीट है जो आज जो आज मेरे चहरे पे मली जारही है अपने पापों का प्राश्शित करने के लिए दिल में आता है तुझे यहिंख खत्म कर तो ताकि तेरे साथ मेरा घिनोना माजी हमेशे के लिए खत्म हो जाए मगर ऐसे निकरूँगा तक तेरी हर जाइज नाजाइज जित पूरी की है और आज मैं तेरी आखरी खाहिश भी पूरी करूँगा मुझे मारना चाहता है ना ने चला को ने बाबो जी मैं बगुनेगार हूँ अपने बाते की कालिक को अपने हाथ से मिटा दीजिए इस कलंड को आईए आईए इस तक्रेटाप जल दियो वकील साब को तो पगड़ लिया भाग रहा है ता है दूसरे बाड़ी उदर जीप में है और तीसरे हमारे यह चोटे सरकार चलिये मिस्सर महंदा बाबो जी इन्हें रोकृजाए अगरिम मेरे महंदर को ले गये तो मेरा क्या होगा बाबो जी बिगर मत करो पद्मा तेरे बच्चे को माई अपनः नाम लेगा बापण अपना बनाएगा तेरे को दुम कैं का कह रहे हो आ मुई sponsored त subscribe सब कुछ है मुझे भूलकर तुम अपनी जिंदीगी गुजार सकती हूं लेकिन इस कहानी का अंजाम क्या होगा मुझे मालू ने फिर से एक लावारिस पैटा होगा फिर से वो दुनिया की ठोकने खाएगा जिंदीगी का जहर पीपी कर या तो वह मर जाएगा या फिर अपन जैसे पाप के काटो वाला ज्याड बनकर खड़ू जाएगा अब ना ले दो अवर कोई से नहीं हिरा वह पाप के काटो वाला ज्याड नहीं पनेगा क्योंकि वह लावारिस नहीं कोवार रनवीज सिंग का खुन कहलाएगा इस्पेक्टर सब ले जाओ इसे करें लेक्टर सिंगा झाल के अभी आपनकर विया नहीं किया हो कुम्या बएब बएब अजज़ कियो समाचे बएब ले भगजय हो जाता है भूची, तेरा कहा जावे, जिदर भी चला जाएगा बाबुजी, पनीरा में रहेगा, आप, आप समझना, एक नोकर था आपके पास, नोकरी किया, चला गया भूची, चला क्या, हीरा, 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 रुप जाओ, हीरा, हीरा, जापकान, हीरा, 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 हीरा देख देख मैं कितना बदनसीद बाप हूँ जिसके आसु पोच्टे वलक कोई नहीं हीरा रुख जा हीरा लावारिस तू नहीं लावारिस तो मैं हूँ रुख जा मेरे बेटे पेरी जिन्दगी का कोई भरुसा नहीं बेटे बाप की चिता को बड़ा बेटा ही आग लगाता है मेरा यह हक मुझसे मत चीन मेरे बेटे वापस आजा मेरे बेटे मापुची जा मेरे बावारिस जा गरवार और लगाता हीर दो को बालBack लेक emple Nikki जा लेकल और की क ÖL बेपाव लावाप। और लगाता है झाल झाल